एमसीक्यू वीडियो क्लास की सीरीज में आज राजनीति विज्ञान का टॉपिक है राजनीतिक अवधारणाएं, नागरिकता एवं विकास। नागरिकता एवं विकास की महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरों का अध्ययन करते हैं। और हाँ, आपने अभी तक विजेता95 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले आप जरूर जरूर सब्सक्राइब कर लें और लाइक शेयर इस वीडियो को भी जरूर करें। ये राजनीति विज्ञान, व्याख्याता भर्ती विशेष और अन्य सभी भर्ती परीक्षाओं के लिए उपयोगी क्लासेज हैं। नागरिकता एवं विकास के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर देखेंगे। ये वीडियो क्लासेज नंबर चार हैं। प्रश्न संख्या एक, ओल्गा टेलिस जो कि एक सामाजिक कार्यकर्ता थी, ने बंबई में किनके लिए संघर्ष किया था? ये दो व्यक्ति हैं। ओल्गा टेलिस एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं जिसने बंबई में किनके लिए संघर्ष किए थे? ये सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं, दिहाड़ी मजदूरों के लिए, टिफिन वालों के लिए, झोंपड़पट्टी वालों के लिए या कुलियों के लिए। तो इन्होंने झोंपड़पट्टी में रहने वालों के लिए इन्होंने बंबई में संघर्ष किया था, इनके लिए कानूनी लड़ाई लड़ी थी। नेक्स्ट प्रश्न दो, भारत में फुटपाती दुकानदारों के नागरिक अधिकारों की रक्षा के लिए किस वर्ष में एक राष्ट्रीय नीति बनाई गई? सन 2000, सन 2006, 2004, 2010। तो 2004 में एक राष्ट्रीय नीति बनाई कि फुटपाथ दुकानदारों के नागरिक अधिकारों की रक्षा के लिए ये नीति है 2004 में बनी थी भारत सरकार ने। नेक्स्ट प्रश्न संख्या तीन, ब्रांट आयोग की रिपोर्ट के अनुसार भारत विश्व के किस हिस्से में स्थित है? उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम। तो ये सही उत्तर है उत्तर। ब्रांट आयोग की रिपोर्ट के अनुसार भारत है विश्व के उत्तर दिशा में स्थित है। तो विश्व की बात करें तो भारत उत्तर दिशा में स्थित है, ये रिपोर्ट ब्रांट आयोग की रिपोर्ट कह रही है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या चार, 26 जनवरी 1950 को लागू संविधान के अनुसार कितनी श्रेणियों के लोग भारत के नागरिक बने? एक, दो, तीन, चार। मतलब भारत का संविधान लागू हुआ उस समय कितनी श्रेणियों के लोगों को भारत के नागरिक बने? तो चार श्रेणियों के लोग भारत के नागरिक बने। नेक्स्ट प्रश्न संख्या पांच, किस देश की नागरिकता संबंधी नीतियां बहुत ही उदार हैं? अमेरिका, कनाडा, ब्रिटेन और फ्रांस। किस देश की? तो बात करते हैं फ्रांस देश की नागरिकता संबंधी नीतियां बहुत ही उदार हैं।
नेक्स्ट प्रश्न संख्या छह, लोक कल्याण राज्य दान का विषय नहीं है, अधिकार का विषय है, ये कथन किसने कहा है? गेटल, रिकार्डो, अंशीवार्दम, स्मिथ। ये बात आशीर्वादम, आशीर्वादम, आशीर्वादम लोक कल्याण राज्य दान का विषय नहीं है, अधिकार का विषय है, ये बात कही थी। से ऑप्शन राइट। नेक्स्ट प्रश्न संख्या सात, नागरिकता को किसी समुदाय के पूर्ण सदस्यों को प्रदत्त प्रतिष्ठा के रूप में परिभाषित किया है। Catlin, Garner, T H Marshall, Rousseau. तो इसका सही उत्तर होगा T H Marshall. T H Marshall ने नागरिकता को किसी समुदाय के पूर्ण सदस्यों को प्रदत्त प्रतिष्ठा के रूप में परिभाषित किया था। नेक्स्ट प्रश्न संख्या आठ, राजनीति मानव पुस्तक है, यह कौन लिखी थी, किसकी करती हैं? W W Rostow, Seymour Lipset, Arzensieck, Bismarck. तो यह पुस्तक Seymour Lipset, B option right, Seymour Lipset. Next प्रश्न संख्या नौ, नागरिकता को शासक वर्ग का विशेषाधिकार किसके, किसने माना, किसने माना या किसके, किसने माना? अरस्तु, प्लेटो, मिल, कौटिल्य। तो नागरिकता को शासक वर्ग का विशेषाधिकार ये बात अरस्तु ने माना है। कल्याणकारी राज्य की धारणा का अग्रदूत माना जाता है ए बोसाके, रूसो, ग्रीन और मिल। तो ये कल्याणकारी राज्य की धारणा का अग्रदूत मानने वाला है ग्रीन। ग्रीन ने ये बात मानी। संविधान के कौन से भाग में नागरिकता की व्याख्या की गई है? भाग एक, भाग दो, भाग तीन, भाग चार। संविधान के कौन से भाग में? तो भाग संख्या दो में नागरिकता की व्याख्या की गई है। नेक्स्ट, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई है, यह किस देश से अपनाई? फ्रांस, इंग्लैंड, अमेरिका और कनाडा। तो इसका सही उत्तर होगा इंग्लैंड, बी ऑप्शन राइट। भारत में एकल नागरिकता अवधारणा अपनाई। अमेरिका में दो तरह की नागरिकता होती, एक अपने देश की, एक अपने राज्य की। नेक्स्ट प्रश्न संख्या तेरह, नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्त निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? चुनाव आयोग, राष्ट्रपति, संसद और संसद और विधानसभा। तो नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्त निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय होता है संसद। संसद।
नेक्स्ट, भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है जन्म द्वारा, देशीकरण द्वारा, किसी भूभाग में सम्मिलित द्वारा, भारत के बैंक में धन जमा करा के। तो इसमें भारत देश में कोई भी विदेशी लोग आके धन जमा करा के नागरिकता नहीं प्राप्त कर सकते हैं। जन्म हो गया तो नागरिक हैं भारत के, देशीकरण द्वारा और किसी भूभाग में सम्मिलित द्वारा वो भी भारत के नागरिक होंगे। नेक्स्ट प्रश्न संख्या पंद्रह, पाकिस्तान से आकर भारत में नागरिकता प्राप्त करने संबंधी प्रावधान का वर्णन किस अनुच्छेद में है? अनुच्छेद छः, अनुच्छेद सात, अनुच्छेद नौ, अनुच्छेद आठ। तो ये बात उल्लेख अनुच्छेद छः में है। जो व्यक्ति पाकिस्तान से आकर भारत में नागरिकता प्राप्त करते हैं उसका उल्लेख भारतीय संविधान संख्या छः में उल्लेख है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या सोलह, नागरिकता राजनीतिक समुदाय की पूर्ण और सम्मान सदस्यता है, यह कथन किसने कहा? हेबरमास, मार्शल, मोरन, हीटर। तो इसका सही उत्तर होगा मार्शल। मार्शल ने यह बात कही कि नागरिकता राजनीतिक समुदाय की पूर्ण और सम्मान सदस्यता है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या सत्रह, नागरिकता संबंधी अनुच्छेद में कितने अनुच्छेद 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को परिवर्तन में आ गए थे? नागरिकता संबंधी उल्लेख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास के दिन उस समय भारत का संविधान अंगीकृत किया गया, उस समय कितने अनुच्छेदों का परिवर्तन किया गया था? तो इसका सही उत्तर होगा अनुच्छेद पाँच से नौ, पाँच से नौ जो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को परिवर्तन में आ गए। नेक्स्ट प्रश्न संख्या अठारह, विकास की दिशा में समाज यांत्रिक संहति से आंगिक संहति की ओर बढ़ता है, ये विचार किसने दिया था? Henry Maine, Emile Durkheim, Max Weber, Auguste Comte. तो ये विचार किसने दिया था? यह दिया इमाइल दुर्खिम ने कि विकास की दिशा में समाज यांत्रिक संहति से आंगिक संहति की ओर बढ़ता है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या उन्नीस, जेम्स एस कोलमैन ने विकास के निम्न लक्षणों पर बल दिया, इनमें से कौन सा नहीं है? औद्योगिकरण, शहरीकरण, प्रति व्यक्ति आय, जीवन प्रत्याशा। जेम्स एस कोलमैन ने विकास का कौन से लक्षण पर बल दिया था? लेकिन ये एक बल नहीं है, वो है जीवन प्रत्याशा, औद्योगिकरण, शहरीकरण, प्रति व्यक्ति आय, इन पर बल दिया। नेक्स्ट प्रश्न, द The stages of political development पुस्तक हैं। W W Rostow, Gabriel Almond, F A Arginsky, S M Lipset. ये पुस्तक किसकी है? तो ये एफ ए आर्गन्सकी की हैं, the stages of political development. कुछ त्रुटि है, डेवलपमेंट डेवलपमेंट। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 21, किमलिका का नागरिक सिद्धांत किस पर आधारित है? क्रीमीलेयर का, क्रीमिलिका। सांस्कृतिक रूप से विभेदीकृत अधिकार, एक व्यक्ति एक वोट, मतदान और अल्पसंख्यकों के लिए भारिता, एक समान नागरिकता का दर्शन। तो इसमें ए ऑप्शन सही है, सांस्कृतिक रूप से विभेदीकृत अधिकार किमिलिका का नागरिक सिद्धांत आधारित है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 22, विश्व नागरिकता की संकल्पना के द्वारा निम्न में से कौन सा एक सुझाव दिया गया है? सभी व्यक्तियों के लिए समान अधिकार, सभी नागरिकों के लिए समान अधिकार, सभी के लिए सामान्य अधिकारों के साथ अल्पसंख्यकों के लिए कुछ विशेष अधिकार, विश्व में एकल नागरिकता। तो सही उत्तर विश्व में एकल नागरिकता। विश्व नागरिकता की संकल्पना के द्वारा एक ये सुझाव दिया गया कि विश्व की एकल नागरिकता का। नेक्स्ट प्रश्न संख्या तेईस, प्रश्न संख्या तेईस, टी एच मार्शल नागरिकता के लिए एक व्यक्ति एक वोट को किससे जोड़ता है? ए पूंजीवाद के संदर्भ में सामाजिक वर्ग और इसका उत्पादक बाजार, 19वीं शताब्दी का नारी मतार्थी आंदोलन से मार्क्सवाद का उद्भव, राजनीतिक दलों का प्रादुर्भाव। तो इसका सही उत्तर होगा ब 19वीं शताब्दी का नारी मतार्थी आंदोलन। नेक्स्ट प्रश्न, टी एच मार्शल नागरिकता में किन अधिकारों को शामिल करता है? राजनीतिक, नागरिक, सामाजिक या सभी? तो सभी को शामिल करता है टी एच मार्शल नागरिकता के अधिकारों को, राजनीतिक, नागरिक और सामाजिक। नेक्स्ट प्रश्न संख्या 25, किस दृष्टिकोण के अनुसार राज्य में नागरिकों की स्थिति सार्वजनिक वस्तुओं के विवेकशील उपभोक्ता की रहती है? समुदायवादी, स्वेच्छावाद, मार्क्सवाद और बहुलवाद। तो इसका सही उत्तर स्वेच्छावाद। स्वेच्छावाद के दृष्टिकोण के अनुसार राज्य के नागरिकों की स्थिति सार्वजनिक वस्तुओं के विवेकशील उपभोक्ता की रहती है, स्वेच्छावाद। ये नागरिकता एवं विकास टॉपिक कंप्लीट। धन्यवाद, फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।